Hello everyone, welcome to my channel. We will learn today Hindi pedagogy. आज हम हिंदी pedagogy से जानेंगे भाषा दक्षता का विकास। इसकी पार्ट वन की मैंने वीडियो डाली है, ये पार्ट टू है। आप इसे जरूर देखें और अपने नॉलेज को इंक्रीज करें। अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो जल्दी से चैनल को सब्सक्राइब कर लें ताकि हर अपडेट नोटिफिकेशन सबसे पहले आपको मिले। अगर आप आने वाले Ctet की तैयारी कर रहे हैं, इसके साथ साथ uptet की तैयारी कर रहे हैं और राज्य में जितनी भी टेट की परीक्षा उसकी तैयारी कर रहे हैं, बेशक वीडियो आपके लिए बहुत ही महत्वपूर्ण है। आप आज जाने जो हिंदी का भाषा दक्षता का विकास है उसमें मैं आपको बताऊंगा उच्चतर माध्यमिक स्तर पर मातृभाषा की महत्ता। इस स्तर तक आते आते विद्यार्थी किशोरावस्था की समस्त विशेषताओं से संपृक्त हो जाते हैं। यानी जब बच्चे टेन और टेन प्लस टू में पढ़ते हैं तो इस अवस्था में आते आते विद्यार्थी जो होते हैं वो किशोरावस्था की समस्त विशेषताओं से भली भांति परिचित हो जाते हैं। उनमें कल्पना, स्मृति, दिव्या सपनों की अधिकता, तर्क, निर्णय शक्ति में वृद्धि होती है। असंभव असाध असाधारण कार्य करने से प्रेरित होते हैं बच्चे। अतः इस समय मातृभाषा अति महत्वपूर्ण हो जाती है बच्चों के लिए। क्यों हो जाती है? क्योंकि आप आगे जाने, मातृभाषा मौखिक और लिखित भाषा के माध्यम से बोध ग्रहण करने की क्षमताओं का विकास करती है। मातृभाषा क्या करती है? मौखिक और लिखित भाषा के माध्यम से बोध ग्रहण करने की क्षमताओं का विकास करती है। मौखिक और लिखित अभिव्यक्ति अभिव्यक्ति में विद्यार्थियों को कुशल बनाती है। मातृभाषा का विश्लेषण करने में तथा उसके शुद्ध और प्रभावशाली प्रयोग में विद्यार्थियों को समर्थ बनाती है। मातृभाषा उच्च स्तर के जो विद्यार्थी होते हैं उन्हें मातृभाषा का विश्लेषण करने में और उसका शुद्ध प्रभावशाली प्रयोग करने में उन विद्यार्थियों को समर्थ बनाती है। मौखिक और लिखित अभिव्यक्ति का विभिन्न विधाओं और शैलियों का ज्ञान कराती है। कौन? मातृभाषा। उनके प्रयोग की योग्यता का विकास भी करती है। तो आप समझ लें कि जो उच्च स्तर की मातृभाषा है वो किस किस तरह से किशोरावस्था और जो बालक उच्च वर्ग में पढ़ते हैं, यानी उच्चतर माध्यमिक स्तर पर उनकी मातृभाषा का विकास किन किन विधाओं से होता है, इससे हम लोग अवगत हो रहे हैं। आप आगे जान लें।
मातृभाषा के प्राचीन तथा नवीन साहित्य में विद्यार्थियों का प्रवेश होता है। विद्यार्थी कहाँ प्रवेश करते हैं? नवीन साहित्य में विद्यार्थियों का प्रवेश होता है तथा प्रमुख कवियों, लेखकों, काव्य धाराओं का संक्षिप्त परिचय कराती हैं मातृभाषा। काव्य के विभिन्न तत्वों का सामान्य परिचय देती है मातृभाषा। विद्यार्थियों को सौंदर्यानुभूति और सृजनशीलता का विकास करती है। और इसके साथ साथ इतना ही नहीं, चिंतन की योग्यता को भी उन्नत बनाती है। यानी मातृभाषा के माध्यम से जो विद्यार्थी हैं प्राचीन और नवीन साहित्य को जानने की कोशिश करते हैं। इससे प्रमुख कवि आते हैं, लेखक आते हैं, काव्य धारा आती है, उनका परिचय वो लेते हैं। इसके साथ साथ विद्यार्थी को काव्य के माध्यम से सौंदर्यानुभूति और सृजनशीलता का विकास होता है। इसके साथ साथ चिंतन की योग्यता भी उन्नत होती है। आप आगे जान लें, विद्यार्थियों को अपने व्यक्तित्व, जीवन, मानसिक, बौद्धिक, सामाजिक समस्याओं को समझने, उनका हल खोजने में समर्थ बनाती है मातृभाषा। विद्यार्थियों को अपने व्यक्तित्व, जीवन, मेंटल, इंटेलेक्चुअल, सोशल को समझने और उसका जो सॉल्विंग प्रॉब्लम है, यानी पहले प्रॉब्लम आएगा फिर बच्चे उसे सॉल्व करेंगे, तो इसमें समस्या समाधान में महत्वपूर्ण भूमिका अदा करती है मातृभाषा। अपने समाज और देश की समस्याओं को समझने में सक्षम बनाती है मातृभाषा। विद्यार्थियों को भावी व्यावसायिक जीवन के लिए यह तैयार भी करती है। भारतीय संस्कृति का परिचय और स्थानांतरण कराती है। विद्यार्थियों को चरित्र निर्माण में महत्वपूर्ण योगदान देती है। और इसके साथ साथ पाठ्य पुस्तकों के अतिरिक्त साहित्य पढ़कर स्वयं ज्ञानोर्जन और मनोरंजन के लिए बालकों को यानी बच्चों को समर्थ बनाती है मातृभाषा। तो आप जान रहे हैं कि मातृभाषा उच्च वर्ग के बालकों के लिए कितना महत्वपूर्ण है। ओके, आपने यूनिट कंप्लीट कर ली। यदि आपको वीडियो पसंद आया अपने दोस्तों के साथ शेयर करें, वीडियो लाइक करना ना भूलें। वीडियो देखने के लिए धन्यवाद।